ओम शांति। मेरा नाम मीनू है। मैं 2017 से इस ज्ञान में से जुड़ी हूँ। जब से मैं इस ज्ञान से जुड़ी हूँ तब से मेरे में काफ़ी चेंजेस आए हैं। मैं जब सेवन डेज़ कोर्स करने गई, मतलब इससे पहले मैं क्या थी कि जैसे हर टाइम मैं टेंशन में रहती थी। जैसे रात को जाग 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 जाती थी तो उठ के बैठ जाती थी, हर टाइम सोच में रहती थी, तो इतना डिप्रेशन था। पर जब मैं ज्ञान में आई, मैंने सेवन डेज़ कोर्स किया, जैसे पहला दिन था तो मुझे इतना अच्छा लगा, तो मैं मतलब मेरे दो बच्चे हैं, मैं उनको भी साथ लेके गई, तो मेरे बच्चों को भी दोनों को बड़ा अच्छा लगा। तो हमने सेवन डेज़ कोर्स किया। तो मैं इस कोर्स से पहले ही लहसुन प्याज छोड़ना चाहती थी, पर मैं छोड़ नहीं पाती थी, क्योंकि वो जो खाना होता था वो मुझे अच्छा नहीं लगता था। तो जो भाई जी सेवन डेज़ का कोर्स करवा रहे थे, तो मैं उस भाई से पूछा कि भाई जी मैं लहसुन प्याज छोड़ना चाहती हूँ, पर मुझे मतलब वो खाना ही नहीं बनाना आता, टेस्टी नहीं लगता। तो भाई जी बोलते नहीं, मैंने आपको बोला आप ये छोड़ो, आप जैसा खाते हो वैसा खाओ, जिस गुरु को मानते हो उसको मानो, जिस मंदिर में जाते हो उस मंदिर में जाओ, पर आपने क्या करना है, ये सेवन डेज़ कोर्स करके आपने डेली मुरली सुननी है। तो फिर हम तीनों ने, मेरे दोनों बच्चों ने भी और मैंने भी ये मतलब कोर्स किया। और जैसे एक भोग आ गया, मतलब भोग वाला दिन संडे का, वीरवार को भोग वाला दिन होता था, तो वीरवार को मैंने वो भोग खाया। उस उस टाइम मैं सेवन डेज़ का कोर्स कर रही थी। जब मैंने क्लास शुरू की तो दूसरा वीरवार आया, तो मैंने मैं और मतलब बच्चे जल्दी जल्दी सुबह स्कूल भेजे और मैं मुरली सुनने चली गई, मतलब खाना बना के गई थी। तो जब मैं भोग लेके थोड़ा सा वहाँ पे खाया मुरली सुनने के बाद, और बाकी मैं घर ले आई। तो जैसे मैं घर पहुँची तो मुझे जो मैं खाना बना के गई थी, मुझे लगे ना कि ये खाना मैंने बनाया है, उसमें लहसुन प्याज था, तो मुझे ऐसे लगे पता नहीं कि ये क्या बना हुआ है। और मैंने जो वो खाना सारा मतलब सब्ज़ी सारी बाहर निकाल दी, लहसुन प्याज उससे रिलेटिव, लहसुन प्याज से रिलेटिव जो भी मसाले थे वो मैंने सारे बाहर निकाले। और उस टाइम मैं सफाई करने लगी और मुझे बच्चों के आने का टाइम हो गया स्कूल का, पर मैं वो सफाई कर रही थी। मुझे ऐसे लगा कि मतलब मतलब हमारे यहाँ गंदगी गंदगी है, तो मैंने पूरे बेड शीट वगैरह हर चीज़ से साफ़ की। और उसके बाद स्कूल से बच्चे आए, उनके लिए खाना बना के मैंने उनको वो भोग दिया।
उसके बाद इसके पापा आर्मी में हैं तो मैंने इनको फ़ोन में बताया कि मैंने लहसुन प्याज छोड़ दिया है। तो बोलते लहसुन प्याज के बिना कोई खाना होता है? तो मैंने बोला कोई बात नहीं, मैं आपके लिए अलग से बना दूँ, बना दिया करूँगी। तो जब वो आए तो मैंने बिना लहसुन प्याज के खाना बनाया था, पर उनको उन्होंने एक बार भी नहीं बोला कि ये मतलब खाना अच्छा नहीं है। तो मैंने पूछा कि कैसा था वो खाना, बोलते बहुत अच्छा था। फिर ऐसा हुआ कि हम चारों ने उस दिन से ही लहसुन प्याज वाला खाना नहीं खाया और ना ही अपने घर में बनाया। और ज्ञान से पहले मैं बीमार ही रहती थी और उस दिन से मेरे में काफ़ी मतलब सुधार आया। और बच्चे भी मुझे देख के ऐसे रहते थे तो बच्चे भी ठीक हो गए। और उसके बाद बच्चों का पढ़ाई में भी इम्प्रूव आया और अब हम सभी इस ज्ञान से जुड़े हैं। और मतलब हम हम अमृत वेला करते हैं। जैसे हम पहली बार मधुबन गए थे 2017 से इस ज्ञान में से जुड़ी हुई हूँ मैं। तो पहली बार मैं जैसे ज्ञान मतलब वहाँ पे गई तो मधुबन में तो डायमंड हॉल में आगे स्टेज पर अनाउंसमेंट हुआ कि दादी की तबीयत ठीक नहीं है, तो ये नहीं सोचना कि दादी नहीं है तो यहाँ पे बाबा तो यहीं पे ही हैं। पर मेरे मन में संकल्प आया कि अगर दादी नहीं होंगे तो हमें क्या पता चलेगा कि यहाँ पे बाबा हैं। तो वहाँ पे गाने लगते हैं तीन, जब बाबा का आने का टाइम होता है तो जैसे दूसरा गाना लगा, मैं योग में बैठी थी तो उस स्टेज में मुझे एक लाइट दिखी और वो लाइट ऊपर नीचे दाएं बाएं हुई और दो तीन सेकंड और उसी टाइम तालियां बजने लग पड़ी। तो मैंने सोचा ये लाइट सभी को दिखी होगी तो ही ये तालियां बजी हैं, पर वो तालियां बजी थी कि दादी मतलब दादी की रिकॉर्डिंग दिखाने लगे। फिर जब उसके बाद जब दादी को दिखाया तो मेरे आंसू ही ना रुके। जब ये सारा हो गया तो हम बाहर निकले निकले तो मेरे साथ एक सपना बहन हमारे ही पास की है, तो मैंने उससे बोला कि सपना बहन आपने देखा कि वो मतलब लाइट जो कितनी अच्छी लग रही थी। तो बोलती दीदी कौन सी लाइट, मुझे कोई लाइट नहीं दिखी। तो उसके बाद हम मैं मतलब मैंने सोचा अच्छा तो वो मेरे मन में ये संकल्प आया था तो ही ऐसा हुआ। उसके बाद हम दूसरी बार बाबा मिलन पर गए और अब तीसरी बार गए हैं तो मेरे युगल भी साथ में गए हुए थे, तो उनको भी वहाँ पे बड़ा अच्छा लगा। उन उनके अनुभव भी वहाँ के बहुत अच्छे हैं। और उसके बाद हमारे हमने अभी बाबा का झंडा लगाया है घर में और हम चारों अमृत वेला करते हैं और घर में मुरली चलती है। और मतलब इतना बदलाव आया है कि बच्चों की पढ़ाई इतनी अच्छी चल रही है और इनका मन भी बहुत शांत रहने लगा है और मेरे में भी मतलब मैं भी बिल्कुल ठीक रहने लगी हूँ।
तो मैं यही बोलना चाहती हूँ कि ये राज योग सभी को करना चाहिए, ये जो सेवन डेज़ कोर्स है सभी को करना चाहिए, क्योंकि इस इस यही एक हमारा मतलब यही है हमारा एक मतलब अच्छा जो है, अच्छा हम हम इसी से ही वो कर सकते हैं। बाकी मैं तो यही बोलना चाहती हूँ कि ये सभी सेवन डेज़ को कोर्स करो और कि एक हमें भगवान मिल सकते हैं, भगवान मिल गए हैं। बस ओम शांति।